नमस्कार किसान भाइयों, मैं सतीश आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जहां धान की नर्सरी डालने का टाइम नज़दीक आता जा रहा है, तो मैंने पहले ही एक वीडियो बना दी है कि धान की नर्सरी डालने के पहले आपको क्या-क्या तैयारी करनी है, तो वो वीडियो दोस्तों आप चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। इसके साथ-साथ गन्ना जो किसान भाई मार्च में या अप्रैल में बुआई किया है, वो प्रायः पहली या दूसरी सिंचाई कर लिया होगा या करने वाले होंगे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण टाइम है गन्ने के लिए भी। और अगर हम इस टाइम पर कल्लों की संख्या बढ़ाना चाहते हैं, अच्छी तरह से विकास करना चाहते हैं, तो गन्ने में कुछ काम इस टाइम पर करने आपको ज़रूरी है। और उन्हीं कामों के बारे में दोस्तों हम यहाँ पर आपको जानकारी दे रहे हैं, जिससे ये काम आप करते तो ज़रूर होंगे, लेकिन आप सही तरीके से यूज कर पाएँ, पूरा पूरा लाभ मिल पाए आपको, यही दोस्तों मेरा बताने का वीडियो में उद्देश्य रहता है। तो पहली सिंचाई जो हम करते हैं गन्ना बुआई के 30 से 40 दिन के बीच में कर लेते हैं। इसके पीछे का जो रीजन रहता है कि अगर हम फरवरी में, जनवरी में या अक्टूबर नवंबर में गन्ने की बुआई करते हैं तो उसमें प्रायः पहली सिंचाई 60-65 दिन पर किसान भाई का करने की ज़रूरत पड़ती है। इधर क्या होता है, जब हम मार्च या अप्रैल में गन्ने की बुआई करते हैं तो टेम्परेचर बहुत बढ़ चुका होता है। ऐसे में जो नमी है खेत की बहुत जल्दी ख़त्म होने लगती है और पौधे का अंकुरण काफ़ी जल्दी हो जाता है, पौधे में जड़ों का विकास नहीं होता है। अब जड़ों का विकास नहीं होता है, अंकुरण जल्दी हो जाता है और ऊपर से टेम्परेचर ज़्यादा है और मिट्टी में नमी भी ख़त्म हो जाती है, तो इसलिए सिंचाई हमें जल्दी करने की ज़रूरत पड़ती है। जल्दी सिंचाई जब हम करते हैं तो इससे देखिए दो तीन फायदे हैं। एक फ़ायदा क्या है कि जब हम जल्दी इस टाइम पर सिंचाई कर देते हैं तो नमी पर्याप्त हमारे खेत में हो जाती है, और जब पर्याप्त नमी हो जाती है तो उससे जो है जड़ों का विकास तेज़ी से होना चालू हो जाता है। दूसरे, जब जड़ें विकसित होंगी, जो मिट्टी में मैंने उर्वरक दिया है वो कुछ टाइम के बाद पौधा उसको लेना चालू कर देगा, क्योंकि जब जड़ नहीं विकसित होती है और अंकुरण हो चुका होता है तो उस टाइम पर पौधे को पोषक तत्व तो नहीं मिल पाते हैं, जो कि पौधे को इस टाइम पर बहुत ज़रूरी होते हैं। तो इसीलिए जो उसको पूरा करना है तो उसको पूरा करने के लिए आप जब पहले सिंचाई करें तो उसमें जो है आपको उर्वरक डाल देना है। एनपीके या डीएपी में से कोई भी उर्वरक आपको 25 से 30 किलोग्राम एक एकड़ में डाल देना है, जिससे जब आप पहले सिंचाई करेंगे वो ऊपर से जब उर्वरक डालेंगे तो मिट्टी में आसानी से ऊपर से मिल करके और पौधे के जहाँ पौधा का टुकड़ा है वहाँ तक पहुँच जाएगा, जिससे जो नई ब्रांच जड़ों की निकली हैं वो आसानी से उस उर्वरक में पोषक तत्व मौजूद हैं वो पौधे को देना चालू कर देंगी। इसके अतिरिक्त जब हम सिंचाई करते हैं, जो हम बुआई के साथ में उर्वरक डालते हैं वो लिंचिंग के माध्यम से थोड़ा नीचे चली जाती है, जो जड़ उसको ले ही नहीं पाता। तो इसलिए इस टाइम पर आपको ये तो उर्वरक डालनी है। और इसके साथ साथ ही इसकी भी प्रोसेस थोड़ी 10 से 15 दिन के टाइम ले लेती है, तो उसको डालने के बाद भी आपको क्या करना है, जब ये उर्वरक डाल दें तो इसके बाद अगर आपके खेत में खरपतवार हैं तो खरपतवार नाशी का भी आपको डाल देना है। खरपतवार नाशी डालने के 3 से 5 दिन के बाद में आपको जो है घुलनशील उर्वरकों को और ग्रोथ प्रमोटर को मिला करके डाल देना। घुलनशील उर्वरक और ग्रोथ प्रमोटर डालने से सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा, वो सीधे आपके पौधे के पत्तियों पर पड़ेंगे और पौधे के पत्तियों पर जब पड़ेगी तो पौधा सीधे उसको अवशोषित कर लेगा, यानी उस उर्वरक को सीधे वो ले लेगा, जिससे पौधे में जो इस टाइम पर पोषक तत्वों की आवश्यकता है वो पूरी हो जाएगी और पौधा ग्रोथ और विकास करना चालू कर देगा। इसके साथ साथ जो ग्रोथ प्रमोटर आदि आपने डाला है तो ये जब उर्वरकों से पोषक तत्व उसको घुलनशील वाले से मिल जाएंगे तो जड़ों का विकास भी तेज़ी से होगा, जिससे जो मैंने मिट्टी में उर्वरक दिया है बाद में पौधा उसको भी आसानी से ले पाएगा और जड़ों का काफ़ी अच्छे से विकास होगा और कल्लों की संख्या में बढ़ोतरी होगी, यानी जड़ ज़्यादा विकसित होगी तो कल्लों का फुटाव उतनी ही तेज़ी से होने लगेगा। और यहाँ पर ज़रूरी ध्यान देने वाली बात है कि यदि हम इसमें लापरवाही करते हैं तो कुछ पौधे पहले निकलेंगे, कुछ पंद्रह दिन के बाद, कुछ बीस दिन के बाद, इस प्रकार से आगे पीछे जब पौधे निकलेंगे, जो बाद के पौधे निकलते हैं तो पुराने पौधे बड़े हो चुके होते हैं, जो नए पौधे निकलते हैं वो रोग बीमारियों से ग्रस्त हो जाते हैं और कमज़ोर होकर के सूख जाते हैं, तो बाद में निकलने से पौधे से कोई फ़ायदा नहीं। इसलिए शुरुआत में आपको ये सब चीज़ें तो करनी ज़रूरी है, जिससे आपके गन्ने में अच्छे से कल्लों का जल्दी से जल्दी फुटाव हो पाए और अच्छे से अच्छे ब्रांच निकल पाए, जिससे ज़्यादा गन्नों की संख्या आपके खेत में हो पाए और जितनी ज़्यादा गन्नों की संख्या होगी उतना ही उत्पादन आपका अधिक होगा। अब इसी टाइम पर देखा होगा कि आप इस टाइम पर तना छेदक भी काफ़ी तेज़ी से लगता है, तो तना छेदक जो लगता है तो उसकी रोकथाम के भी आपको उपाय करने पड़ेंगे। देखिए, हर्बिसाइड कोई डालना है उसके साथ में आपको कुछ नहीं मिलाना है, केवल अकेला हर्बिसाइड डालना है। और उसके बाद अगर आप उर्वरक डाल रहे हैं तो उर्वरक के साथ में आप कीटनाशक मिला करके दे सकते हैं, तो दोनों काम आपके एक साथ हो जाएंगे और गन्ने को जो फायदे हैं वो काफ़ी ज़बरदस्त मिलेंगे। रोग बीमारियां भी अगर लग जाती हैं और ये सब आप उपाय कर लेते हैं तब भी पौधे का विकास ठप हो जाता है और आ, आपका पौधा कमज़ोर हो जाता है, जिससे जो आप ग्रोथ और विकास कलों की संख्या चाहते हैं वो नहीं हो पाती। कभी-कभी ब्रांच तो काफ़ी निकल जाती है, लेकिन रोग बीमारियों के चलते वो पौधे वहीं से समाप्त हो जाते हैं, क्योंकि जो यदि तना छेदक लग जाता है तो वो आपका पौधा खराब हो जाता है और दूसरी ब्रांचें लेट निकलती हैं, जिससे आपके खेत में ब्रांच तो काफ़ी ज़्यादा शाखाएँ दिखाई पड़ेंगी, लेकिन जो है उसमें से बहुत पौधे ऐसे होते हैं जो आगे बढ़ नहीं पाते हैं, यानी वो ख़राब हो चुके होते हैं, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। तो इसलिए आपको इस टाइम पर ये सभी चीज़ें तो आराम से करनी है। इसमें ज़्यादा सोच विचार करने की दोस्तों आवश्यकता भी नहीं है। और ये मत सोचो कि मैंने बुआई के साथ में उर्वरक दिया था, वो तो मैंने डाल दिया था, तो बाद में हमें डालने से क्या ज़रूरत है। देखिए, यदि आप पचास किलो तक उर्वरक को डालेंगे तो आपको फ़र्क पड़ेगा, लेकिन तीस पैंतीस किलो तक आप उर्वरक एक खेत में डाल करके देखिए और दूसरे खेत में ना डालिए, आपको अंतर स्पष्ट पता चलेगा। जब आपको अंतर दिखाई पड़े तो आप अपने दूसरे खेत में भी इसको ट्राई कर सकते हैं। तो ट्राई बेस पे आप इस तरीके को यूज करके देखिए और फिर कमेंट में बताइए कि आपको इसका कितना फ़ायदा मिला है। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, धन्यवाद।